दिल करता है सरहद पर एक बार तू मिलने आए, फिर चाहे तो पे।
So hello दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बॉलीवुड की जानी दुश्मन, कोई मिल गया और ये दिल आशिकाना जैसी फिल्मों में काम कर चुके एक्टर Rajat Bedi की, जो अपनी हीरो जैसी पर्सनैलिटी के चलते लोगों के बीच खासे चर्चित रहे। जो बनना तो एक हीरो चाहते थे, लेकिन वक्त की मार ने इन्हें कब बॉलीवुड में विलेन बना दिया पता ही नहीं चला। इन्होंने अपने करियर में 40 से भी ज़्यादा फिल्मों में काम किया, लेकिन फिर भी ये बॉलीवुड में फ्लॉप रहे और अपनी खास पहचान क्यों नहीं बना पाए। दोस्तों, Rajat Bedi आजकल हमें फिल्मों में क्यों दिखाई नहीं देते हैं और आजकल ये कहाँ हैं और क्या कर रहे हैं, इन्हीं सब बातों को जानने के लिए बने रहिए हमारी वीडियो में अंत तक। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं इनकी इस कहानी को और जानते हैं इनकी लाइफ के अब तक के पूरे सफ़र को। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इस ऊपर वाले बेल के आइकन को ज़रूर ऑन कर दीजिए और साथ में लाइक, शेयर और कमेंट करना भी ना भूलें। तो दोस्तों, इनकी इस कहानी की शुरुआत होती है 1 जनवरी 1970 को, जब मुंबई महाराष्ट्र इंडिया में नरेंद्र बेदी और बीना बेदी के यहाँ इनका जन्म हुआ। इनके एक भाई भी हैं मानक बेदी और एक बहन ईरा बेदी हैं। ये बॉलीवुड की काफ़ी बड़ी हस्ती से ताल्लुक़ रखते हैं। इनके पिता और दादा राजेंद्र सिंह बेदी बॉलीवुड के जाने माने राइटर और एक्टर रह चुके हैं, जिन्होंने 1974 की जवानी दीवानी, खोटी किस्मत, रफू चक्कर और 1982 की सनम तेरी कसम जैसी फिल्में लिखी हैं। इनके भाई मानक बेदी भी बॉलीवुड के एक्टर रह चुके हैं। दोस्तों, Rajat Bedi ने अपनी स्कूलिंग मुंबई के जमुनाबाई नरसी स्कूल से पूरी की और बहुत ही जल्दी ये मॉडलिंग की दुनिया में आ गए। और सन 1994 में भारत में पहली बार ग्लैडरेस्ट मिस्टर इंडिया कंपटीशन हुआ था, जिसमें ये मिस्टर इंडिया चुने गए। इसके बाद ये पहली बार फिल्म इंडस्ट्री से 1995 में आई फिल्म करण अर्जुन के जरिए जुड़े। इसमें Rajat Bedi ने शाहरुख खान के बॉडी डबल का काम किया था। इसके अलावा इन्होंने डुप्लीकेट मूवी में भी शाहरुख खान के बॉडी डबल का काम किया। दोस्तों, अगर बात करें बॉलीवुड में इनके मेन लीड की शुरुआत की, तो इन्होंने 1998 में पहली बार फिल्म 2001 से बॉलीवुड में लीड एक्टर के तौर पर डेब्यू किया था। इस फिल्म में इनके साथ तब्बू नजर आई थी और इन्होंने एक इंस्पेक्टर का किरदार निभाया था।
माना तुझे चढ़ा है सुरूर रूप का, ओ हो, माना तुझे चढ़ा है।
इनकी ये फिल्म खास कमाल नहीं दिखा पाई और फ्लॉप रही। इसके बाद साल 1999 में यह फिल्म इंटरनेशनल खिलाड़ी में मेन विलेन की भूमिका में दिखे। इस फिल्म में अक्षय कुमार मेन लीड में थे। ये फिल्म सुपरहिट रही और इनके निभाए गए किरदार को लोगों ने खूब पसंद किया।
इस फिल्म के बाद अब इन्हें ज़्यादातर विलेन के रोल ही मिलने लगे और फिर इसके बाद इन्होंने जोड़ी नंबर 1 इंडियन, ये दिल आशिकाना, जानी दुश्मन, बॉर्डर हिंदुस्तान का, कोई मिल गया और पार्टनर जैसी कई फिल्मों में काम किया। और अब 2007 तक लगभग 40 से भी ज़्यादा फिल्मों में काम करने के बाद इन्हें फिल्में मिलना बंद हो गईं और जो फिल्में इनके पास थीं वो भी इनके हाथ से धीरे धीरे निकल रही थीं। अब Rajat Bedi को काम मिलना बंद हो गया और फिर ये फिल्म इंडस्ट्री से दूरियां बनाकर कनाडा चले गए और वहां पर इन्होंने अपने दोस्तों के साथ मिलकर रियल एस्टेट का बिजनेस शुरू किया। इनका काम अच्छा चल रहा था, लेकिन एक समय के बाद इन्हें यहाँ पर भी लॉस होने लगा। फिर ये इंडिया वापस आ गए और इन्होंने अपनी बहन ईरा बेदी के साथ मिलकर डेलमोरा फिल्म प्राइवेट लिमिटेड के नाम से अपनी एक प्रोडक्शन कंपनी शुरू की। इस प्रोडक्शन हाउस के बैनर तले इन्होंने पंजाब 1984 और सरदार जी जैसी कई सुपरहिट फिल्में बनाई और बॉलीवुड में एज ए प्रोड्यूसर अपने आप को स्थापित किया। दोस्तों, Rajat Bedi ने आखिरी बार 2016 में आई फिल्म गोलगप्पे में एज एन एक्टर काम किया था। इसके बाद ये अब तक किसी भी फिल्म में एज एन एक्टर नज़र नहीं आए हैं। दोस्तों, अगर बात करें इनकी मैरिड लाइफ की तो इन्होंने मोनालिसा से शादी की है, जिनसे इनके दो बच्चे हैं, एक बेटा विवान बेदी और बेटी बेरा बेदी। Rajat Bedi बॉलीवुड में भले ही खास कामयाबी हासिल नहीं कर पाए, लेकिन एज ए प्रोड्यूसर ये अपने आप को स्थापित कर चुके हैं और अपनी लाइफ में काफ़ी खुश भी हैं। तो दोस्तों, ये थी बॉलीवुड में अपने विलेन के किरदारों से लोगों को दिल जीतने वाले Rajat Bedi की लाइफ स्टोरी। हम उम्मीद करते हैं कि इनके आने वाली सभी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर सफल रहें। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो ऐसी ही और Biography की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इस ऊपर वाले बेल के आइकन को ज़रूर ऑन कर दीजिए और साथ में लाइक, शेयर और कमेंट करना भी ना भूलें। आपका बहुमूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट स्टोरी में, तब तक के लिए बाय बाय।